हेलो दोस्तों, तो आप सभी के मेरे YouTube चैनल Ayurgyan Ved में बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि मैंने पिछली क्लास में आप लोगों को डीजी के सेकंड पेपर के भल्लातक प्लांट के बारे में पढ़ाया था, तो इसी क्रम में बढ़ते हुए आज हम नेक्स्ट प्लांट भारंगी के बारे में पढ़ेंगे। तो जैसे कि जैसे कि आप लोगों के सामने ये फिगर दिख रहा है, ये भारंगी का <clears throat> प्लांट है, तो आप देख लो और इसे पहचानने की कोशिश करना, क्योंकि ये शरब होता है तो ज़्यादा देखने को कहीं नहीं मिलता, लेकिन अगर आपको सामने कहीं भी दिखे तो आप आसानी से पहचान सकें। तो देरी न करते हुए आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके बोटेनिकल नेम की बात करते हैं। तो इसका बोटेनिकल नेम जो है वो Clerodenderon serratum, और इसकी जो फैमिली है उसको उसको वर्बिनेसी फैमिली में रखा गया है। और अगर इसका रीजनल नेम की बात करें तो इसे ग्लरी बावर बोलते हैं या क्लेरोडेंड्रॉन रूट बोलते हैं। ये इंग्लिश नेम इसका है, जबकि हिंदी में इसको भारंगी बोलते हैं। अब हम इसकी निरुक्ति की बात करते हैं, तो आप ये वाला याद रखो, ये शॉर्ट में है ना, भनक तिरोगान, आप यही याद रख लो, बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। इसका मतलब होता है भनक तिरोगान destroy disease and it passes, मतलब जितने भी सारे रोग होते हैं ना वो सबको ख़त्म कर देता है और वो आसानी से उससे गुजर जाता है। तो अब हम इसकी बात करते हैं पर्याय की। तो सबसे पहला इसका पर्याय है वो खर शाख है। खर मतलब होता है रफनेस, शाख मतलब जो होती है इसकी पत्तियां, जो इसकी पत्तियां होती हैं वो रफ इन नेचर होती हैं। पदम मतलब होता है जो इसके फ्लावर जो होते हैं वो होता है लोटस के फ्लावर जैसे दिखते हैं। और अंगारवल्ली इसका थर्ड पर्याय है। जब ये खिलते हैं तो अंगार जैसे प्रतीत होते हैं, मतलब ऐसे दिखाई देते हैं। ब्राह्मणी चौथा पर्याय, जिसमें इसका मतलब ब्राह्मणी मतलब होता है प्लांट वेरी यूजफुल। और ब्रह्म ब्राह्मण यष्टिका मतलब यूजफुल प्लांट। स्टेम जो होता है ना वो एस टी उसके सिमिलर यूज होता है बहुत ज़्यादा। तो अब हम बात करते हैं इसके गण वर्गीकरण की। तो आचार्य चरक के अनुसार देखिए तो इसे पुरुष संगणी महाकषाय में रखा गया है। तो और अगर आचार्य सुश्रुत के अनुसार देखा जाए ये पिपली आदि में, और भाव प्रकाश निघंटु के अनुसार देखा जाए तो इसे हरितक आदि गण में रखा गया है। अब हम बात करते हैं इसके हैबिटेट की। हैबिटेट मतलब ये कहाँ पाया जाता है, इसकी उत्पत्ति स्थान कहाँ है। तो ये मेनली केरला में, बिहार में, वेस्ट बंगाल में, कर्नाटका और some part of the Himalaya Himalaya पर्वतों पे कहीं कहीं पाया जाता है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इसके वानस्पतिक रूप की बात करते हैं, इसका मार्फोलॉजी की बात करते हैं। तो ये दो से आठ फीट ऊँचा ऊंचा झाड़ीदार छुप होता है, मतलब ये श्रब होता है।
इसके जो पत्र होते हैं वो तीन से छः इंच लंबे दंतुर आयताकार होते हैं। मैं आप लोगों को इसके पत्ते दिखा देता हूँ। जैसे कि सामने ये पत्ते पत्ते हैं तो आप इसे देख लो। दंतुर मतलब ये तो जो छोटे छोटे कांटे जैसे निकले होते हैं ना, ऐसा लग रहा है जैसे कांटे लगते हैं, बट ये कांटे नहीं होते, मतलब इस, इसी को बोलते हैं दंतुर आकार। इसकी स्ट्रक्चर ऐसे होती है, ऐसे। अब हम इसकी कांड मतलब आगे बात करते हैं। इसकी कांड सीधा सरल अल्प शाखा युक्त होते हैं और जो पत्र देखते हैं, जो इसके नोड होते हैं ना, वहाँ पे तीन तीन चक्रों में होते हैं, मतलब एक चक, एक नोड पे तीन ऐसे पत्ते बने होते हैं। फिर हम इसके टाइप्स की बात करते हैं, इसकी जातियों की बात करते हैं, तो ये मेनली चार प्रकार के होते हैं। आप इसे बस इतना याद रखो कि चार ही होते हैं। अगर आपको नाम याद रखने की ज़रूरत हो तो ये नाम मेंशन किए मैंने, तो आप याद कर लो। बाकी अब हम बात करते हैं इसके नेक्स्ट प्रयोजन की, कि इसमें कौन सा पार्ट यूज़ होता है। तो इसके मूल पार्ट यूज़ होते हैं। अब अगर हम बात करते हैं इसके फाइटो कंस्टिट्यूएंट या केमिकल कंस्टिट्यूएंट में कौन कौन से होते हैं, तो इसे होता है, इसमें होता है stigmasterol, D mannitol and saponins and beta sitosterol and beta linolenic acid. अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इसके रस पंचक की। तो इसका जो रस है वो देखा जाए तो पहले मैंने ट्रिक बताया कैसे बनाते हैं, जैसे मधुर अम्ल लवण कटुर तिक्त कषाय। हम वन टू थ्री चार पाँच छः नंबरिंग देते हैं, तो जिस पे जो रस आता है उसी के हिसाब से हम उसका नंबरिंग करते हैं। तो इसका जो देखिए कटु आ रहा है, तो मतलब मधुर अम्ल लवण कटु मतलब फोर। तो पहले जो इसका है वो है फोर। फिर हम उसकी बात करते हैं विपाक की, तो कटु विपाक है मतलब थ्री, और वीर जो है वो उष्ण है तो ये दो, मतलब चार सौ बत्तीस इसका ट्रिक है। और अब हम इसकी बात करें तो गुण की, तो ये लघु रुक्ष होता है। अब हम कर्म की बात करते हैं तो ये श्वासहर, काशहर, दीपन, पाचन, शोथहर, ज्वरहर, कृमिघ्न, दाहर, व्रणहर और रुचिकर होता है। और इसके हम इंडिकेशन की बात करते हैं या रोगोन्नता की बात करते हैं तो ये श्वास, कास, पीनस, अरुचि, अग्निमंद में, गुल्म, शोथ, ज्वर, राजक्षमा, व्रण, कृमि, ज्वर और अर्श में करते हैं। फिर इसका जो दोष कर्म है वो कफ वात शामक है। आमिक प्रयोग की बात करें तो सबसे पहले इसकी हम बात करते हैं श्वास में। तो इसमें श्वास में हम देखते हैं इसको कैसे प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले यह है कि इसका पेस्ट बनाते हैं हम लोग, जिसमें भारंगी नागर मतलब यह होता है कि आपकी जो शुंठ अदरक होती है, अदरक, उसको नागर बोलते हैं। और मरीच या क्षार दारू हरिद्रा और चित्रक, सरीवा और मोरवा के साथ उसको क्वाथ बनाकर उसे फिर उसे भारंगी के साथ उसको पेस्ट बनाते हैं। फिर उसके बाद हम पेस्ट ऑफ भारंगी प्रिपेयर मधु घृत, अगर हमें लेहन पर्पस के अगर हमें लेहन पर्पस के लिए बनाना है तो हमें भारंगी के पेस्ट बनाना पड़ता है जिसमें मधु और घृत और साथ में भारंगी लेते हैं। फिर दूसरा आता है अर्श, तो तक्र प्रिपेयर विद भारंगी, सरीवा, यव, आमलकी और गुड़ुच्ची, इन सभी को मिला के हम भारंगी के साथ उसे तक्र तक्र बनाते हैं। फिर अब हम देखें तो मदात मतलब भारंगी के कषाय बनाते हैं और उससे बात लेते हैं। फिर हम मात्रा की बात करें तो जो इसके ए, मैंने जैसे कि पहले बता दिया आप लोगों को कि इसका रूट मूल यूज़ होता है रूट, तो उसके तीन से छः ग्राम चूर्ण लेते हैं। अब हम बात करते हैं योग की कि इससे कौन कौन से फार्मूलेशन बनते हैं। तो वो पहला है धन्वंतरी घृत, विडंग आदि चूर्ण, भारंग आदि चूर्ण और भरंग आदि कषाय। तो आज का लेक्चर यहीं समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों को समझ में आया होगा। अगर आपको इन इसमें से कोई भी ऐसे शब्द या अल्फाज या नहीं समझ में आते हैं तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप नीचे दिए हुए लिंक telegram का है, आप उसको फॉलो करें, वहाँ ज्वाइन करें। आपको वहाँ पे सारे पीडीएफ मिल जाएंगे हर एक चीज़ के रिगार्डिंग, जितने भी मैंने लेक्चर लिए हैं और कुछ जो न्यू न्यू नोटिस चाहे एन सी एस एम के द्वारा है चाहे कोई भी है, अगर आपके लिए यूज़फुल है तो आपको वहाँ पे मिल जाएगी। अगर आपको और भी कोई भी चीज़ें समझ में नहीं आ रही हो किसी अलग सब्जेक्ट का या और कोई चीज़ पूछना हो तो आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। नीचे दिए मेरे Instagram चैनल भी दिया हुआ है तो आप वहाँ मुझे फॉलो करें। और अगर आपको कोई और न्यू वीडियोस चाहिए किसी और सब्जेक्ट के रिगार्डिंग जल्दी चाहिए तो आप मुझे बता दें, मैं जल्दी उसका लिंक मैं, मैं वीडियो जल्दी शेयर कर दूंगा। और ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर और आराम से अच्छे से पढ़ाई करते रहो। ऐसा नहीं कि बस मैं लेक्चर ले रहा हूँ तो इसका कोई मतलब नहीं है, बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। आप सेकेंड ईयर में पढ़ के ना जब आप ayurvedic थेरेपी देंगे तो आपको यही सब मिलेगा, आपको मॉडर्न की कोई चीज़ नहीं मिलनी है। तो इसलिए जो भी पढ़ो एकदम अच्छे से पढ़ो और दिमाग लगा के पढ़ो। ठीक है, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर।